टेक्निकल से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए टेक्निकल Attachment Channel को SUBSCRIBE करें और प्रेस करें बेल आइकन को।
Hello Dosto, आप देख रहे हो टेक्निकल Attachment Channel और आज के इस video में इस Haier 32 inches Bezel Less Android TV का Review करने वाले हैं। यहाँ पे हम इसका मॉडल देख पाएंगे L E thirty two K double six double zero G A का मॉडल है। सो, इस video में हम इस टीवी के स्पेसिफिकेशंस, प्राइस और जो बॉक्स कंटेंट है उसके बारे में आप लोगों को बताने वाले हैं। और इस मॉडल के आप अलग अलग साइजेस मार्केट से बाय कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास है वो है 32 इंचेस का, बाकी आप 40, 43, 50, 55, 65 तक का यहाँ पे आप इस मॉडल के एलईडी टीवी मार्केट से बाय कर सकते हैं। बट वहाँ पे उसका जो रेजोल्यूशन आएगा वो चेंज रहेगा। सो प्लीज़ video को लास्ट तक ज़रूर देखो और इस चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कर लो। तो चलिए जल्दी से video को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो चलिए इस टीवी के बॉक्स कंटेंट आपको एक एक करके दिखा देते हैं। तो यहाँ पे हमें दो टेबल स्टैंड मिल जाता है इस टीवी को टेबल में स्टैंड करने के लिए। साथ ही यहाँ पे हमें मिल जाता है चार स्क्रू इस टेबल स्टैंड को फिक्स करने के लिए। यहाँ पे हमें मिल जाता है इसका ये ब्लूटूथ रिमोट कंट्रोल। सो यहाँ नीचे में हम इसका ब्रांडिंग देख सकते हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारे बटन्स मिल जाएगा। यहाँ पे आपको शॉर्टकट बटन मिल जाएंगे यूट्यूब और नेटफ्लिक्स का। यहाँ पे हम देख पाएंगे गूगल असिस्टेंट का बटन। ऊपर में आपको एलईडी लाइट प्लस उसका माइक मिल जाता है। तो इस रिमोट को नीचे रखते हैं। यहाँ पे हमें मिल जाता है दो ट्रिपल ए बैटरी इसी रिमोट कंट्रोल के लिए। साथ ही यहाँ पे आपको वारंटी कार्ड और इसके यूज़र मैनुअल और जो क्विक गाइड सेटअप कार्ड है यहाँ पे आपको मिल जाता है। सो ये है इसका फ्रंट साइड और यहाँ पे हम इसके जो फ्रेम है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको फ्रेमलेस आपको डिस्प्ले मिल जाता है, यानी कि बेजललेस डिस्प्ले। हम आगे देखेंगे कि क्या ये वाकई में बेजललेस डिस्प्ले है या फिर नहीं। सो फिलहाल हम यहाँ पे इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस है वो देख लेते हैं। तो यहाँ नीचे में हम इस टीवी का ब्रांडिंग देख सकते हैं हायर का। साथ ही रिमोट कंट्रोल के लिए यहाँ पे सेंसर मिल जाता है। इस टीवी के हम नीचे देख लेते हैं तो यहाँ पे हमें एक बटन मिलता है जिससे हम इस टीवी के पावर मेन्यू और जो वॉल्यूम अप डाउन है उसको एक ही बटन से कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे हम देख पाते हैं टेबल स्टैंड को फिक्स करने के लिए दो जगह यहाँ पे आपको मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे आपको 20 वाट के दो स्पीकर्स मिल जाते हैं। और चलिए बैक साइड में इसके और इनपुट आउटपुट देखते हैं। तो यहाँ पे हम इस टीवी का ब्रांडिंग देख सकते हैं बीचों बीच, और ऊपर साइड में इसके मॉडल और सीरियल नंबर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। ये इसका एसी इनपुट केबल है। सो इसके ज़रिए हम इस टीवी को पावर देने वाले हैं। यहाँ पे आपको चार स्क्रू आपको देखने को मिल जाएगा जो आपका वॉल माउंट के लिए होता है। Wall mounting free installation plus demo के लिए आपको हायर कस्टमर केयर पे अपना एड्रेस कंफर्म करवाना पड़ता है। तो आगे हम इस टीवी की इनपुट आउटपुट देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमें मिल जाता है इथरनेट इनपुट और साइड में हमें मिल जाता है उसका ऑप्टिकल आउटपुट होम थिएटर के लिए कॉम्पोसाइट जिसको हम ए बी भी बोलते हैं।
और कंपोनेंट का यहाँ पे आपको इनपुट मिल जाता है। यहाँ पे आपको three H D M I input मिलता है, जिसमें हम ए आर सी आउटपुट देख सकते हैं एच डी एम आई वन पे। जस्ट साइड में हम यहाँ पे देख पाएंगे एंटीना इनपुट का भी यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाता है, यहाँ पे हम देख पाएंगे। और जस्ट उसके साइड में दो यू एस बी इनपुट का भी ऑप्शंस मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे हम अपने मेमोरी कार्ड और जो हेडफोन है वो भी यहाँ से हम कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए इसके स्पेसिफिकेशन देखते हैं और सीधा इसको प्लग इन करके आपको दिखाते हैं। यहाँ पे हम देख लेते हैं इसका ये रिमोट कंट्रोल, और यहाँ पे इस टीवी को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे बटन्स देखने को मिल जाएंगे और ये थोड़ा सा लंबा है जिससे आपको यूज़ करने में थोड़ा सा तो दिक्कत हो सकता है। तो चलिए इस रिमोट से हम इस टीवी को इस रेड बटन से हम ऑन करते हैं। तो यहाँ पे हम देख पाएंगे हायर का लोगो प्लस Android TV, और फिर से हम यहाँ पे एंड्रॉयड का लोगो देख सकते हैं। तो इस टीवी में हमें ब्लूटूथ रिमोट कंट्रोल मिल जाता है। तो उसको पेयर करने के लिए हमें यहाँ पे अपना रेड और जो ब्लू बटन होता है उसको एक साथ प्रेस करके रखना पड़ेगा। सो टीवी में हमें कुछ उसके ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। सो इसको आप एक बार में ट्राई कीजिएगा, अगर नहीं होता है तो आप दोबारा ट्राई करके देखिएगा तो आपका रिमोट कंट्रोल यहाँ पे पेयर हो जाता है। तो हमारे पास जो एलईडी टीवी है वो 32 इंचेस का H D ready Android TV है, जिसका पिक्सल्स 1366 टू 768 इसका पिक्सल्स है। और उसी प्रकार से आप 40 या फिर 43 इंचेस का बाय करते हैं तो वहाँ पे आपको एफ एच डी यानी कि फुल एच डी 1920 टू 1080p का पिक्सल्स मिल जाता है। उसी प्रकार से आप 50, 55, 65 का बाय करते हैं तो आपको वहाँ पे फोर के यू एच डी यानी कि ultra H D thirty eight forty two twenty one sixty का पिक्सल्स आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। वाइट कलर गेमुट की बात करें तो इस मॉडल के 50, 55, 65 में आपको 90% का वाइट कलर गेमुट मिलता है, जो कि कॉमन टीवी में आपको 72% का देखने को मिलता है। यहाँ पे इस मॉडल के टीवी में रिस्पॉन्स टाइम आपको देखने को मिलेगा 32 इंचेस साइज़ में आपको 20 एम एस, उसी प्रकार से 40 इंचेस के साइज़ में आपको 8.5 एम एस, 43 इंचेस के साइज़ में आपको 18 एम एस। सो यहाँ पे 80 एम एस को बढ़ाने का क्या मतलब है ये मुझे कुछ समझ नहीं आया। और यहाँ पे आपको 50, 55, 65 इंचेस साइज़ में आपको 8 एम एस का यहाँ पे आपको रिस्पॉन्स टाइम मिल जाता है।
बाकी आगे के जो सारे फीचर्स है वो लगभग सभी साइजेस में आपको सेम देखने को मिल जाते हैं। सभी साइज़ में सिक्सटीन टू नाइन का एक्सपेक्ट रेशो मिल जाता है। Seven pictures mode, seven sound mode भी यहाँ पे आपको मिल जाता है। साथ ही Dolby digital decoder, H D R ten decoding भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, जिससे आप बेटर पिक्चर क्वालिटी और साउंड क्वालिटी का यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस देखने को मिल जाते हैं। आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से Android TV रिमोट एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके भी इस टीवी को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे पाई नाइन पॉइंट ज़ीरो का आपको एंड्रॉयड वर्जन मिल जाता है, जो कि इस टीवी का ऑपरेटिंग सिस्टम है। और
आप देखे होंगे कि आप अपने टीवी में मेनू बटन के सहारे आप अपने पिक्चर सेटअप कर सकते थे, बट यहाँ पे आपको इस टीवी के सेटिंग्स में आपको यहाँ पे पिक्चर्स मोड का ऑप्शंस मिलता है। इससे आप अपने पिक्चर्स मोड चेंज कर सकते हैं, बैकलाइट को कम ज़्यादा कर सकते हैं, ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट को यहाँ से आप सेटअप कर सकते हैं। तो यहाँ से हम इस टीवी के साउंड मोड और बेस्ट टेबल इक्वलाइज़र को भी यहाँ से हम सेटअप कर सकते हैं। नीचे इसका स्टोरेज चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें मिल जाता है फोर पॉइंट सिक्स जी बी का इंटरनल स्टोरेज, जिससे आप अपने एप्लीकेशन और जो फ़ोटोज़ होता है उसको इसमें इंस्टॉल और डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे हमें मिल जाता है गूगल क्रोमकास्ट अपने मोबाइल का Screen Mirroring करने के लिए आपको यहाँ पे गूगल क्रोमकास्ट मिल जाता है और इससे हम अपने मोबाइल का Screen Mirroring कुछ इस तरह से हम कर पाते हैं। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको उस वीडियो का लिंक दे दूंगा कि कैसे आप अपने मोबाइल का Screen Mirroring एक Android TV में कैसे कनेक्ट करते हैं, तो उस वीडियो को आप ज़रूर देख लीजिएगा। यहाँ पे हमें ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्टेड मिलता है, जिससे हम अपने Bluetooth headphones, Bluetooth speaker, Bluetooth home theatres को भी यहाँ से हम वायरलेस कनेक्ट कर सकते हैं और इसी ब्लूटूथ के ज़रिए हम अपने रिमोट कंट्रोल को भी इसी के साथ पेयर कर पाते हैं, जिससे हम अपने जो वॉइस कमांड है उसको उसी ब्लूटूथ के ज़रिए हम यहाँ पे वॉइस कमांड कर सकते हैं। इस टीवी में एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे हमें गूगल प्ले स्टोर मिल जाता है, जिससे हम इसमें एप्लीकेशन इंस्टॉल कर पाते हैं। इस टीवी के एंड्रॉयड डिवाइस लॉट हब के ज़रिए हम अपने front door, washing machine, fridge, home theatre, light, computer को कुछ हद तक AI smart voice Google Assistant से कंट्रोल कर सकते हैं। तो चलिए हम इसके कुछ वीडियो क्लिप के थ्रू हम इसके पिक्चर क्वालिटी को चेकअप करते हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ एक वीडियो को प्ले करके पॉज कर देता हूँ, जिससे हम इसके जो वाइड एंगल जो कलर होते हैं उसको यहाँ से हम चेकअप करते हैं। तो चलिए इसके वाइड एंगल चेकअप करते हैं। तो ये इसका फ्रंट है, यहाँ पे हम साइड से देखते हैं और फ्रंट से देखते हैं तो उसका जो कलर है वो यहाँ पे आपको फेड नज़र आते हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है। और यहाँ पे इसके पिक्सल्स डॉट देखते हैं तो काफ़ी छोटे छोटे से यहाँ पे आपको पिक्सल्स डॉट मिल जाते हैं। और यहाँ पे हम देख पाते हैं इसका ये बेजललेस डिस्प्ले, जिसमें सिर्फ इसका जो फ्रेम है, ऊपर का फ्रेम है उसी को हटाया गया है, बाकी जो नीचे में काला का जो धब्बा होता है उसको नहीं हटाया गया है। तो ये हम नहीं कह सकते कि ये एक बेजललेस डिस्प्ले है, तो ये ये नॉर्मल डिस्प्ले ही हो गया। यहाँ पे इस टीवी के जो डिस्प्ले प्रोटेक्शन है उसको हटाया गया है, बाकी यहाँ पे हम ये नहीं कह सकते कि ये एक बेजललेस Android TV है। और यहाँ पे सिर्फ उसका ऊपर का फ्रेम को ही हटाया गया है, बाकी जो बेजल है वो तो रह ही गए। तो चलिए हम इसमें एक छोटा सा वीडियो क्लिप आपको दिखाते हैं, जिसमें आपको साउंड और वीडियो की क्वालिटी का थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाएगा।
तो दोस्तों यहाँ पे हम बात कर लेते हैं इसकी वारंटी और प्राइस की। तो यहाँ पे आपको वन ईयर की वारंटी मिल जाती है और आप इसको लोकल मार्केट से ख़रीदते हैं तो चौदह हज़ार से सत्रह हज़ार के बीच में आपको ये एलईडी टीवी मिलता है। चौदह हज़ार के रेंज में बेस्ट है। यहाँ पे मुझे एक कमी नज़र आई जो कि इसका डिस्प्ले है, फ्रेमलेस डिस्प्ले। अगर इसमें वो प्रोटेक्शन अगर लगा होता तो इस टीवी के डिस्प्ले के लिए काफ़ी अच्छा होता, या फिर तो इसको पूरा बेजललेस डिस्प्ले देना चाहिए था। बाकी इस प्राइस में बेस्ट है गाइस, आप इसको बेझिझक बाय कर सकते हैं, लेकिन इसके जो डिस्प्ले है उसका आप थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। इस टीवी का कुछ और डिटेल्स चाहिए तो मैं नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक शेयर कर दूंगा, तो वहां से आप उसको चेकअप कर सकते हैं। तो बस फिलहाल आज के लिए इतना ही गाइस। मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी है आपके पास तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें, और आपको कौन सा फीचर इस टीवी का बेस्ट लगा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। तो फिलहाल वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों फ्रेंड्स फैमिली के साथ, और इस चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करो ऐसे ही टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। तो मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस।